परिंदों को नहीं दी जाती तालीम उड़ानों की, वो खुद ही तय करते हैं मंजिल आसमानों की। रखते हैं जो हौसला आसमानों को छूने का, उनको नहीं होती परवाह गिर जाने की। तो हमेशा अपने हौसले ऊंचे रखिए। तो स्वागत है आप सभी लोगों का सुफल के इस मंच पर, इस Daily current affair सीरीज में हम कंटिन्यू करते हैं। तो आज 11 जनवरी है, इसके करंट अफेयर को हम देखेंगे, साथ में हम कल के करंट अफेयर को भी रिवाइज करेंगे जैसे कि हमेशा करते आए हैं। तो चलिए कल के करंट अफेयर को हम रिवाइज करते हुए पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्रवासी भारतीय दिवस कब मनाया जाता है? तो 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। अगला है, बीपीसीएल ने किस राज्य में भारतीय सेना के लिए लो स्मोक सुपीरियर केरोसिन तेल लॉन्च करने की घोषणा की है? जम्मू कश्मीर में। नई पर्यटन नीति द स्वदेश दर्शन 2.0 योजना के तहत किन स्थानों को सूचीबद्ध किया गया है? तो मैसूर और हम्पी, इन दोनों ही स्थानों को कर्नाटक के स्थान है, इनको सूचीबद्ध किया गया है। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय पतंग महोत्सव 2023 का उद्घाटन कहाँ हुआ है? तो ये अहमदाबाद गुजरात में हुआ है। हाल ही में किसे पेटीएम पेमेंट्स बैंक का एमडी और सीईओ बनाया गया है? तो सुरिंदर चावला जी को एमडी और सीईओ बनाया गया है। मनरेगा श्रमिकों को पेंशन प्रदान करने के लिए किस राज्य ने कल्याण बोर्ड का गठन किया है? ये ध्यान रखिएगा, केरल ने किया है। हाल ही में किस देश ने अपना चिप्स अधिनियम पारित किया है? ताइवान ने। अमेरिका प्रतिनिधि, अमेरिकी प्रतिनिधि सभा का स्पीकर किसे चुना गया है? केविन मैकार्थी को। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड की नई चयन समिति का अध्यक्ष किसे बनाया है? तो चेतन शर्मा को। पिछले भी यही अध्यक्ष भी चेतन शर्मा थे और नए वाले भी चेतन शर्मा जी हैं। अगले प्रश्न पे आते हैं। अगला प्रश्न क्या है? कौन सा राज्य देश का पहला पूरी तरह से डिजिटल बैंकिंग वाला राज्य बन गया है? तो केरल है। आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल लाइफ इंश्योरेंस ने किसको एक नए अभियान के लिए साइन किया है? सूर्य कुमार यादव को। किसे हार्वर्ड लॉ स्कूल सेंटर द्वारा वैश्विक नेतृत्व के लिए पुरस्कार के लिए चुना गया है? डीवाई चंद्रचूड़ जी। हाल ही में किस राज्य के पूर्व राज्यपाल और पूर्व विधानसभा अध्यक्ष केसरीनाथ त्रिपाठी जी का निधन हो गया है? पश्चिम बंगाल के पूर्व राज्यपाल रह चुके हैं ये। हाल ही में किसने जयपुर में 1000 मेगावाट की बीकानेर सौर ऊर्जा परियोजना की आधारशिला रखी है? तो अपनी माननीय राष्ट्रपति जी द्रौपदी मुर्मू जी ने यह आधारशिला रखी है। कल का प्रश्न हम देखेंगे अभी। थैंक यू सो मच नहीं बोलना है। चलिए आज आज के करंट अफेयर को हम देखते हैं। 11 जनवरी के करंट अफेयर को हम कंटिन्यू करते हैं। तो आज का पहला प्रश्न है, विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो विश्व हिंदी दिवस सभी जानते हैं 10 जनवरी को जो है, 10 जनवरी को विश्व हिंदी दिवस मनाया जाता है। और अगर हम बात करें भारत में हिंदी दिवस कब मनाया जाता है, तो 14 सितंबर को। कब? 14 सितंबर को भारत में हिंदी दिवस मनाया जाता है आपका, ठीक है। भारत में हिंदी दिवस मनाया जाता है। और जो इस बार का हिंदी विश्व हिंदी दिवस था, जो अंतर्राष्ट्रीय हिंदी दिवस कह लीजिए या विश्व हिंदी दिवस कह लीजिए, इसका जो थीम क्या था? हिंदी को जनमत की भाषा बनाना। क्या बनाना? हिंदी को जनमत की भाषा बनाना बगैर उनकी मातृभाषा की महत्ता को भूले। तो ये है आपका 2023 की थीम, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और सबसे पहले विश्व हिंदी दिवस कब मनाया गया था? 10 जनवरी को, 10 जनवरी को और 1975 को ये विश्व हिंदी सम्मेलन का आयोजन किया गया था। कहां पर? पहली बार नागपुर में इसका आयोजन आ, क्या बोलते हैं, सम्मेलन, हाँ वो किया गया था, ठीक है। ये चीज़ ध्यान रखिएगा, क्लियर। और ये भी ध्यान रखिएगा कि भारत के बाहर भी आयोजित किया गया था, इसमें जैसे मॉरिशस हो गया, यूनाइटेड किंगडम हो गया, त्रिनिदाद हो गया, अमेरिका हो गया, इन सभी जगहों पर जो है विश्व हिंदी दिवस का सम्मेलन का आयोजन यहाँ पर किया जाता है। तो ये चीज़ें आप ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट आइए। और बाकी तो आप सभी जानते हैं नॉर्मल सी चीज़ें कि 14 सितंबर 1946 को जो है संविधान सभा ने देवनागरी लिपि में लिखी हिंदी को भारत की जो है आधिकारिक भाषा स्वीकार किया था। कई लोगों को कंफ्यूजन है कि हिंदी जो है हमारी संवैधानिक भाषा है या आ, तो ये ध्यान रखिएगा हिंदी केवल हमारी मातृभाषा है। चलिए नेक्स्ट आइए। किस विश्वविद्यालय ने यूथ फेस्टिवल में ओवरऑल चैंपियनशिप जीती है? किस विश्वविद्यालय ने यूथ फेस्टिवल में ओवरऑल चैंपियनशिप जीती है? तो ये ध्यान रखिए केरल विश्वविद्यालय। किसने? केरल विश्वविद्यालय ने ये ओवरऑल चैंपियनशिप जो है ये जीती है। और ये जो तिरुपति में एक श्री पद्मावती महिला विश्वविद्यालय है, जो आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, ये वाला ऑप्शन है, तो इसी में ये छत्तीसवां inter university south zone youth festival जो है आयोजित किया गया था, जिसमें आपका जो केरल विश्वविद्यालय है ये विजेता रहा था। और एक और है जो महात्मा गांधी विश्वविद्यालय कोयट्टम जो था ये उप विजेता रहा था। ये ध्यान रखिएगा, ये वाला क्या रहा था? उप विजेता था, ठीक है, और ये विजेता आपका फर्स्ट नंबर पे था, ठीक है, ये चीज ध्यान रखिएगा। और भी कई सारी श्रेणियां थी इसमें, जैसे संगीत की श्रेणी था, नृत्य का श्रेणी था, तो नृत्य की श्रेणी में शंकराचार्य संस्कृत विश्वविद्यालय था आपका, ललित कला में योगी वेमना विश्वविद्यालय था, रंगमंच में तो आपका केरल विश्वविद्यालय को मिला ही है, साहित्यिक कार्यक्रम में भी केरल विश्वविद्यालय को ही मिला है, ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा। और ये जो आपका श्री पद्मावती महिला विश्वविद्यालय है ये तीसरी बार इस कार्यक्रम की मेजबानी कर रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट आइए, अगला प्रश्न क्या है हमारा? Chief minister diary number one, chief minister diary number one का लेखक कौन है बताइए। जैसे chief minister diary number one है तो अपने जो है लेखक भी कोई चीफ मिनिस्टर ही होंगे, तो बिल्कुल सही जा रहे हैं आप। जो हेमंत विश्व शर्मा जी हैं, कौन है? हेमंत विश्व शर्मा जी हैं, इसके लेखक हैं, ये बात आप लोग ध्यान रखिएगा।
चलिए नेक्स्ट आइए। और ये जो chief minister diary number one जो डायरी है, इसके लेखक तो आपके हेमंत विश्व शर्मा जी हो गए, क्लियर है। लेकिन इसका विमोचन किसने किया था? तो आपने जो पूर्व चीफ जस्टिस हैं रंजन गोगोई, उन्होंने जो है इसका जो है विमोचन किया है। तो ध्यान रखिएगा, रंजन गोगोई, ठीक है, गोगोई, इन्होंने क्या किया है, विमोचन किया है। तो लेखक भी पूछ सकता है, विमोचन भी पूछ सकता है, तो दोनों चीजें जो हैं आप ध्यान रखिएगा, क्लियर है। चलिए वेरी गुड, नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर चार, स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक का आयोजन कब किया जा रहा है? तो आप सभी देख पा रहे होंगे यहाँ पर सेव द डेट, यहाँ पर स्टार्टअप इंडिया इनोवेशन वीक जो है ड्रीम क्रिएट इंस्पायर, ये सो दस से सोलह जनवरी के मध्य जो है वर्चुअली प्लेटफॉर्म के जरिए इसको ऑर्गेनाइज किया जाएगा। तो 10 से 16 जनवरी के बीच में इसका आयोजन किया जाना है, ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा। क्लियर है सभी को? वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट आते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है, the voice of global south. क्या है? The voice of global south summit की मेजबानी कौन कर रहा है, कौन सा देश कर रहा है, ये बताना है आपको। तो the voice of global the voice of global south, ये जो समिट है, जैसा कि नाम से ही समझ में आ रहा है आपको, इंडिया कौन है, भारत अपना। तो भारत जो है इस बार the voice of global south summit की जो है मेजबानी करेगा, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और इसका जो विषय है, थीम है, वो क्या है, एकता की आवाज़, एकता का उद्देश्य। और वर्चुअली रूप से आयोजित किया जाएगा, बारह और तेरह जनवरी के मध्य में इसको आयोजित करना है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। क्लियर है सभी को? चलिए वेरी गुड, नेक्स्ट आइए अगला क्वेश्चन नंबर छह, एस्पिरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम की शुरुआत किसने की है? तो ये अपने प्रधानमंत्री मोदी जी ने विकास मानकों को बढ़ावा देने के उद्देश्य से ही एस्पिरेशनल बोल लीजिए या फिर आकांक्षी बोल लीजिए, ब्लॉक कार्यक्रम का जो है ये शुभारंभ किया गया है। और ये एक प्रोग्राम ऑलरेडी 2018 में रन कर चुका था, वो था एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम जो है, वो डिस्ट्रिक्ट को ध्यान में रखते हुए अब जो है ब्लॉक लेवल पे इसको विस्तारित किया जाएगा। तो ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और इसका, इसमें जो है आपकी जो भी हेल्थ है, है ना, एजुकेशन है और ये न्यूट्रिशंस हैं, इन क्षेत्रों में जो है क्या हमें प्रदर्शन, हमारे परफॉर्मेंस है, वो तिमाही इसकी रैंकिंग के आधार पर 500 ब्लॉकों की जो है इसके अंतर्गत पहचान की जाएगी। क्लियर? चलिए नेक्स्ट आइए क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में किसने मणिपुर में 120 फीट ऊंची पोलो प्रतिमा का उद्घाटन किया है? किसने किया है बताइए? 120 फीट ऊंची पोलो प्रतिमा का उद्घाटन किया है, ये आपके अमित शाह जी हैं। कौन? अमित शाह जी ने मणिपुर में ही, कहां पर? मणिपुर में आ, पोलो की प्रतिमा, ये पोलो जैसे कि हम लोग जो घोड़े पे चढ़ के जो बॉल खेलते हैं ना, वो जैसे कि आप, हाँ बिल्कुल सही समझ रहे हैं, वही। तो अमित शाह जी ने जो है इस प्रतिमा का उद्घाटन किया है, ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट आइए। और ये जो पोलो का जन्म स्थान माना जाता है ना, वो मणिपुर को ही माना जाता है। ये चीज़ आप लोग क्लियर रखिएगा, क्लियर। चलिए नेक्स्ट आइए, क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में किस राज्य की सरकार ने छेर छेरा महोत्सव मनाया है? हाल ही में किस राज्य की सरकार ने छेर छेरा महोत्सव मनाया है? जम्मू संगी संगवारी मनला छेर छेरा विहार के गाड़ा गाड़ा बधाई, आप सभी को बधाई। तो ये छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने <clears throat> रायपुर में कहा, रायपुर में ही ये मनाया है आपका छेर छेरा उत्सव, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और इसमें एक्चुअली होता क्या है, ये अपने जो भूपेश बघेल जी हैं इन्होंने ही मनाया है। तो इसमें क्या होता है, दान लेने और दान देने का त्यौहार मनाया जाता है। जैसे कि आप इमेज में देख पा रहे हैं, यहाँ पर जो है जो अन्न है वो उपज होता है, तो लोग इस दिन क्या करते हैं, लोगों को दान देते हैं और दान लेने का भी काम करते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आइए। और ऐसा बताया गया था सरकार की तरफ से कि पचासी लाख मीट्रिक टन जो है धान खरीदे गए हैं सरकार के द्वारा, राज्य सरकार के द्वारा, और किसानों को तत्काल भुगतान कर दिया गया है, सबसे बड़ी चीज़ है। चलिए नेक्स्ट आइए, क्वेश्चन नंबर नाइन, हाल ही में किसने प्रोफेसर के के अब्दुल गफ्फार की आत्मकथा अनजान साक्षी का विमोचन किया? जैसे कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे, भारतीय टीम के पूर्व कप्तान, आपके क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान महेंद्र सिंह धोनी जी ने जो है ये विमोचन किया है के के अब्दुल गफ्फार खान की जो आत्मकथा है अनजान साक्षी। और ये तकनीकी और शिक्षाविद प्रोफेसर रहे हैं आपके के के अब्दुल गफ्फार खान। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आइए। ये आप आंसर क्या लिखेंगे यहाँ पर, M S Dhoni, Mahendra Singh Dhoni. Question number दस, हाल ही में किसने बर्मिंघम में under 15 British junior open squash tournament का खिताब जीत लिया है? तो ये जीता है आपके अनाहत सिंह ने। किसने? अनाहत सिंह ने ये खिताब जीता है। तीन एक से पराजित किया है। किसको पराजित किया गया है? सोहेला हजेम को पराजित किया है और ये मिस्र की है। और ये जो किताब है कौन सा, बर्मिंघम में अंडर 15 का जो ब्रिटिश जूनियर ओपन स्क्वाश है, इससे पहले भी लोगों ने जीता है। जैसे कि आपकी चिनप्पा जो है 2003 में अंडर 17 में इन्होंने जीता था और 2005 में अंडर 19 का भी खिताब इन्होंने जीता था चिनप्पा ने। और आपकी जो दीपिका पालिकल हैं उन्होंने भी 2008 में जो है अंडर 17 का टाइटल जीता था। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा, क्लियर है? चलिए वेरी गुड, नेक्स्ट आइए अनाहत सिंह जी को ध्यान रखिएगा, ये रही आपकी अनाहत सिंह, केवल 15 साल में under 15 British junior open squash tournament. Next आइए क्वेश्चन नंबर ग्यारह, किस देश के दिग्गज फुटबॉल फुटबॉलर गैरेथ बेल ने हाल ही में संन्यास का ऐलान किया है? गैरेथ बेल जो एक फुटबॉलर हैं वो किस देश के हैं? ध्यान रखिएगा वेल्स के ये फुटबॉल खिलाड़ी हैं। चलिए नेक्स्ट आइए।
किस संस्थान ने हिमालयी क्षेत्रों में अभियान के लिए मानव रहित यान विकसित किया? जैसे कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे, ये रहा मानव रहित यान डीआरडीओ, ठीक है। तो डीआरडीओ ने जो है ये आपका यान विकसित किया है जो हिमालयी क्षेत्र है वहां पर निगरानी रखने के लिए, ठीक है, ताकि मानव की जो है हाथ छन क्या बोलते हैं उसको, क्षति ना पहुंचे मानव को, इस वजह से। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, भारत में लेप्रोस्कोपिक का जनक किसे कहा जाता है जिनका हाल ही में निधन हो गया, देहांत हो गया? तो ध्यान रखिएगा आपके डॉक्टर जो डॉक्टर हैं टेहमटन ई उदवाड़िया, इनका ही निधन हुआ है, ओके। और ये अट्ठासी साल के थे और इनको ही जो है लेप्रोस्कोपिक का जनक माना जाता है भारत में। और इन्हें जैसे कि आप इसमें देख पा रहे होंगे दो हज़ार सत्रह में इन्होंने तो तीसरा अपना सर्वोच्च नागरिक सम्मान है पद्म भूषण, उनसे उससे इन्हें सम्मानित किया गया दो हज़ार सत्रह में, दो हज़ार सत्रह में पद्म भूषण, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा, पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। चलिए नेक्स्ट आइए, वनडे में ओडीआई जो फिफ्टी फिफ्टी ओवर का मैच होता है उसको वनडे कहते हैं, ओडीआई कहते हैं। घर पर मतलब घरेलू सीरीज में सबसे ज़्यादा शतक लगाने में सचिन तेंदुलकर की रिकॉर्ड की बराबरी किसने कर ली है? तो अपने none other than Virat Kohli ने बीस शतक जो है लगा लिया है, ठीक है। बीस विराट, बीस सचिन ने भी लगाए हैं, बीस और विराट ने भी लगा लिए हैं, लेकिन विराट के ओडीआई मैचेस कम हैं, कम मैचेस में उन्होंने बीस शतक लगा लिए हैं। अगला क्वेश्चन नंबर पंद्रह, किस देश से क्रिकेट खिलाड़ी ड्वेन प्रिटोरियस ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से तत्काल प्रभाव से संन्यास ले लिया है? तो ये है ड्वेन प्रिटोरियस, और ये ध्यान रखिएगा ये आपके साउथ अफ्रीका के गेंदबाज हैं जिन्होंने तत्काल प्रभाव से संन्यास ले लिया अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से। चलिए नेक्स्ट पे आइए। कश्मीर के पहले, आज का आखिरी प्रश्न, कश्मीर के पहले ज्ञानपीठ पुरस्कार विजेता कौन है जिनका हाल ही में देहांत हो गया है? तो ये रहे यहाँ पे कौन, रहमान राही जी। कौन है? रहमान राही जी हैं जिनका हाल ही में देहांत हो गया है। और ये ध्यान रखिएगा ये कश्मीर के पहले ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित हैं। क्लियर है सभी को? और इन्हें 2007 में जो है ज्ञानपीठ पुरस्कार सम्मानित किया गया था। किसके लिए? इनका एक संग्रह था, क्या था? सियाह रुद जरीन मंज, यानी इन ब्लैक ड्रिजल, ये इनका उस समय संग्रह था जिसके लिए इन्हें सर्वोच्च साहित्य पुरस्कार यानी ज्ञान ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है मिला था। ये चीज़ ध्यान रखिएगा। और उन्नीस सौ इकसठ में भी उन्हें एक साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला था नवरोज ए सबा के लिए, उन्नीस सौ नाइनटीन सिक्सटी वन की आसपास की बात कर रहे हैं। और पद्मश्री पुरस्कार से भी इसको सम, इनको सम्मानित किया गया था 2000 में। कब? 2000 में पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था। ये चीज़ ध्यान रखिए, तीन इन्फॉर्मेशन इस क्वेश्चन से आपको मिल जाती है। चलिए तो हमारा कार्यक्रम यहीं पर समाप्त हो रहा है प्रश्नों का, और हम आज का प्रश्न, कल के प्रश्न की बात कर लेते हैं। रत्न एवं आभूषण परिषद का चेयरमैन किसे चुना गया है? लगभग किसी ने आंसर नहीं दिया है अभी तक जब मैं वीडियो बना रहा हूं तो।
आई होप अगला जितना आप देखते जाएंगे वीडियो का आंसर करते जाएंगे। तो इसका थे संयम मेहरा। कौन थे? संयम मेहरा, जिन्हें चेयरमैन चुना गया है रत्न एवं आभूषण परिषद का। तो आज का प्रश्न क्या, आई होप मैक्सिमम लोग इसका आंसर करेंगे। किस शहर की पुलिस ने 2021 के लिए सर्वश्रेष्ठ पुलिस इकाई का पुरस्कार जीता है? जालना, नागपुर, दोनों या इनमें से कोई नहीं। इसका सभी लोग का आंसर करना है कमेंट बॉक्स में, ठीक है। आई होप सभी लोग आंसर करेंगे। So thank you so much guys for joining this session. I hope ये सेशन आपको पसंद आया होगा। तो जितनी भी इंफॉर्मेशन एक्स्ट्रा आपको मिलती है वो कमेंट बॉक्स में आप टाइप जरूर करिएगा। So thank you so much, take care, bye bye.